नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष गुप्ता और मेरे यूट्यूब चैनल VIDYARTHI PARIVAR में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज की कड़ी के अंतर्गत हम लोग चलेंगे यूजीसी नेट के अंतर्गत, ठीक है, यूजीसी नेट के अंतर्गत जो POLITICAL SCIENCE का पेपर है उसको हम लोग सॉल्व कर रहे थे। तो यहाँ दोस्तों इसी श्रृंखला के अंतर्गत आज हम लोग 2012 का जो आपका तीसरा भाग है POLITICAL SCIENCE का पेपर नंबर 3 का, उसको आज हम लोग हल करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन क्लिक कर लीजिए ताकि आपको सारे नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का हमारा यह प्रश्न। तो पहला प्रश्न देखिए दोस्तों, नव मार्क्सवाद का प्रेरणा स्रोत कौन नहीं है? तरुण मार्क्स, हेगल या रूसो या स्टालिन। तो दोस्तों इसमें बताना है नव मार्क्सवाद का प्रेरणा स्रोत कौन नहीं है। तो दोस्तों जो ऑप्शन नंबर फोर्थ है आपका स्टालिन, ठीक है, स्टालिन वो नहीं है दोस्तों। Option number fourth is the correct answer दोस्तों, ऑप्शन नंबर फोर्थ स्टालिन, ठीक है दोस्तों, स्टालिन आपका प्रेरणा स्रोत नहीं है। आगे चलते हैं तो अगले, अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए दोस्तों, अरस्तु के अनुसार नागरिकता का आधार क्या है? अधिवास, अवकाश, आयु या शिक्षा। तो जल्दी से गेस करिए दोस्तों, आप वीडियो को पुश करके दोस्तों अपना आंसर गेस कर सकते हैं, उसके बाद आंसर दे सकते हैं। इससे आपके क्वेश्चन की जो पकड़ होती है मजबूत होती है दोस्तों। तो दोस्तों अरस्तु के अनुसार जो नागरिकता का आधार है वह है अवकाश, ठीक है दोस्तों, option number 2 is the correct answer दोस्तों, अवकाश ही उसका नागरिकता का आधार है। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए दोस्तों, निम्नांकित में से किस समाजवादी विचारक ने प्लेटो के संपत्ति संबंधी विचार का समर्थन किया है? रॉबर्ट ओवन ने, कार्ल मार्क्स ने, पॉपर ने या बर्लिन ने? तो तीसरा का आंसर गेस करिए दोस्तों फटाफट, किस विचारक ने, ठीक, किस समाजवादी विचारक ने प्लेटो की जो संपत्ति संबंधी विचारधारा का समर्थन किया था? तो किया था दोस्तों रॉबर्ट ओवन ने, ठीक है, option number A is the correct answer दोस्तों, रॉबर्ट ओवन ने ही, ठीक है, जो समाजवादी विचारक है प्लेटो की संपत्ति के विचार को उसने समर्थन किया था। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए दोस्तों, मैकियावेली ने हॉब्स के समान राजनीतिक निरंकुशता का सिद्धांत विकसित नहीं किया, किसने कहा था? मैकियावेली ने हॉब्स के समान राजनीतिक निरंकुशता का सिद्धांत विकसित नहीं किया है, या किसने कहा था? वार्कर ने, सेवाइन ने या क्रासमैन ने या फास्टर ने? तो दोस्तों ये कहा था सेवाइन महोदय ने कहा था। तो option number 2 is the correct answer दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 5 है दोस्तों, एक राज्य में सर्वोच्च शक्ति एक नहीं दो होती है, एक सरकार की और एक सरकार की और दूसरी जनता की। निम्नांकित में से कौन इस विचार को प्रकट करता है? हॉब्स, लॉक, रूसो या मिल? बहुत ही अच्छा कोटेशन है दोस्तों, आप इसे नोट डाउन भी कर सकते हैं, ऐसे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं।
तो जल्दी से बताइए दोस्तों, पांचवा का आंसर दीजिए। राज्य, एक राज्य में सर्वोच्च शक्ति एक नहीं दो होती है, एक तो सरकार की होती है, दूसरी जनता की। यह कथन किसका है? तो दोस्तों है जॉन लॉक का, ठीक है, जॉन लॉक का कथन है दोस्तों। Option number two is the correct answer दोस्तों। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर छः देखिए दोस्तों, जे एस मिल को असंतुष्ट प्रजातंत्रवादी के रूप में किसने संबोधित किया है? सी एल वेफर ने, अर्नेस्ट वर्कर ने, मल्फ्रोड क्यू सिबली ने या डब्ल्यू टी जोन्स ने? तो दोस्तों जल्दी से गेस करिए ऑप्शन नंबर छः का आंसर आप, किसने जे एस मिल को असंतुष्ट प्रजातंत्रवादी के रूप में संबोधित किया है? तो दोस्तों किया था वो सी एल वेपर ने। Option number A is the correct answer दोस्तों, सी एल वेपर ने ही जे एस मिल को असंतुष्ट प्रजातंत्रवादी के रूप में संबोधित किया है। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सात देखिएगा दोस्तों, मार्क्स ने फ्रांसीसी क्रांति परंपरा से कौन से विचार को ग्रहण किया है? द्वंद्ववाद का विचार, वर्ग संघर्ष का विचार या भारी परिवर्तन का विचार या उत्पादन के प्राकृतिक नियमों का विचार? तो जल्दी से देखिए दोस्तों, गेस करिए। क्वेश्चन नंबर सात का आंसर बताइए दोस्तों फटाफट। तो दोस्तों जो फ्रांसीसी क्रांति से मार्क्स ने, ठीक है, किस विचार को ग्रहण किया था? भारी परिवर्तन का विचार। Option number three is the correct answer दोस्तों, भारी परिवर्तन का विचार से ही। और जो आपको पता होगा दोस्तों सत्रह सौ नवासी में, ठीक है, चार जुलाई सत्रह सौ नवासी को आपकी फ्रांसीसी क्रांति हुई थी और जिसमें स्वतंत्रता समानता की विचारधाराओं को बाहर निकल कर आया था। आगे चलते हैं तो अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए दोस्तों, गांधी ने किस पुस्तक में पश्चिमी सभ्यता को शैतानी सभ्यता कहा है? ठीक है, सत्य के साथ मेरे प्रयोग, दक्षिण अफ्रीका में सत्याग्रह का इतिहास, हिंद स्वराज या सर्वोदय। तो जल्दी फटाफट गेस करिए दोस्तों फटाफट क्वेश्चन नंबर आठ का। तो दोस्तों जो गांधी जी ने पश्चिमी सभ्यता को शैतानी सभ्यता कहा है वो अपने हिंद स्वराज नामक पुस्तक में कहा है। हिंद स्वराज नामक पुस्तक, option number three is the correct answer दोस्तों। आगे दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नौ देखिए दोस्तों, राजनीतिक सिद्धांत के मूल्य परक दृष्टिकोण का समर्थक विद्वान कौन है? Robert Dahl, Leo Strauss, Catlin या डी टॉकविले। तो जल्दी गेस करिए क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर, राजनीतिक सिद्धांत के मूल परक दृष्टिकोण का समर्थक विद्वान कौन है? तो दोस्तों है लियो स्ट्राउस, ठीक है, लियो स्ट्राउस ही, ठीक है, राजनीतिक सिद्धांत का मूल परक का दृष्टिकोण का विचारक और सिद्धांतक है। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर दस देखिए दोस्तों, राजनीति शास्त्र को एक उपचारात्मक विज्ञान के रूप में किसने परिभाषित किया है? क्रिकपैट्रिक ने, अल्फ्रेड कोबान ने या हेराल्ड लासवेल ने या रॉबर्ट डाहल ने?
तो दोस्तों जो आपका राजनीति राजनीति शास्त्र को एक उपचारात्मक विज्ञान के रूप में परिभाषित किया है वो किया था दोस्तों आपके हेराल्ड लासवेल महोदय ने, ठीक है। Option number three is the correct answer दोस्तों, हेराल्ड लासवेल ने ही, ठीक है, राजनीति विज्ञान को एक उपचारात्मक विज्ञान के रूप में संबोधित किया था। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए दोस्तों, जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति व्यक्ति के लिए तीनों अधिकारों को स्वीकार करने वाली विचारधारा नहीं है। क्लासिकल उदारवाद, उपयोगितावाद या नव उदारवाद या मार्क्सवाद। तो ग्यारह नंबर का आंसर जल्दी बताइए दोस्तों, कौन सा इसमें विचारधारा नहीं है आपको बताना है। तो दोस्तों जो मार्क्सवाद है वो नहीं मानता है, ठीक है, जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति व्यक्ति के लिए तीन अधिकारों को स्वीकार करने की विचारधारा नहीं मानता है, ठीक है दोस्तों। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए दोस्तों, न्याय के सिद्धांत संदर्भ में निम्नांकित में से कौन दक्षता के सिद्धांत का तो प्रतिपादन करता है परंतु पुरस्कार के सिद्धांत का नहीं? अरस्तु, जॉन रॉल्स, रॉबर्ट नॉजिक या एडम स्मिथ। तो कौन कर कौन नहीं करता दोस्तों? दक्षता का तो करता है किंतु पुरस्कार के सिद्धांत का नहीं करता है। क्वेश्चन नंबर बारह का आंसर बताइए दोस्तों। तो दोस्तों वो है जॉन रॉल्स, ठीक है, जॉन रॉल्स तो जो न्यायवादी विचारधारा है, इसने थ्योरी ऑफ जस्टिस नामक पुस्तक भी लिखी है दोस्तों, ये भी याद रखिए। तो option number two is the correct answer दोस्तों। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए दोस्तों, लेनिन के क्रांति संबंधी विचारों से सुमिलित नहीं है कौन सा? नेतृत्व के बिना क्रांति चिरस्थायी नहीं होती, क्रांति के लिए व्यवसायिक क्रांतिकारी जरूरी है, या केवल मजदूर वर्ग ही क्रांति के लिए सक्षम है, या लोगों का समूह जो स्वाभाविक रूप से संघर्ष की ओर खींचा जाता है आंदोलन का आधार बनता है। तो लेनिन की क्रांति के संबंधी विचारधारा में इसमें से कौन सा कथन सम्मिलित नहीं है आपको बताना दोस्तों। तो अंग्रेजी में देख लीजिए दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का आंसर आप जल्दी से गेस करिए दोस्तों। तो दोस्तों option number three is the correct answer, केवल मजदूर वर्ग ही क्रांति के लिए सक्षम है, ऐसा नहीं है, ठीक है दोस्तों, ये सम्मिलित नहीं है। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए दोस्तों, राजनीति के समूहवादी सिद्धांत का प्रतिपादन है कौन है? आर्थर बेंटले, ग्राहम वॉलस या चार्ल्स मेरियम या डेविड ईस्टन। तो जल्दी से गेस करिए दोस्तों, राजनीति के समूहवादी सिद्धांत का प्रतिपादक या प्रतिपादन है किसने किया है? तो किया था दोस्तों आर्थर वेंटले ने, ठीक है। Option number A the correct answer दोस्तों, आर्थर वेंटले ने ही एक समूहवादी सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। आगे चलते दोस्तों क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए दोस्तों, निरंतर क्रांति के सिद्धांत से संबंधित विद्वान कौन है? कार्ल मार्क्स, महात्मा गांधी, माओ सेतुंग या रूसो।
तो दोस्तों जो निरंतर क्रांति के सिद्धांत से संबंधित विद्वान है वो कौन है आपको बताना है। तो दोस्तों है Mao Tse-tung. Option number three is the correct answer दोस्तों, माओ सेतुंग ही निरंतर क्रांति के सिद्धांत से संबंधित विद्वान में से एक है। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए दोस्तों, निम्नांकित में कौन क्रांति को इतिहास का प्रेरक बल मानता है? सी बी मैकफरसन, एडमंड बर्ग या कार्ल मार्क्स या कार्ल पॉपर। तो दोस्तों जो क्रांति का इतिहास का प्रेरक बल मानता है वो मानता है आपका कार्ल मार्क्स मानता है। ठीक है दोस्तों, कार्ल मार्क्स ही इतिहास की क्रांति का प्रेरक बल मानता है। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सत्रह। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो इसे दोस्तों लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, ताकि हम लोग की जो मेहनत है आप तक अन्य दोस्तों तक भी पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर सत्रह दोस्तों, पराश्रितता के सिद्धांत के अनुसार तीसरी दुनिया के देशों में अल्प विकास का मूल्य कारण क्या है? यानी मूल्य कारण है इनका सामाजिक और आर्थिक विकास बाह्य शक्तियों से नियंत्रित हो रहा है, इन देशों में सैनिक शासन है, या इन देशों में राजनीतिक अस्थिरता है, इन देशों में बढ़ता भ्रष्टाचार है। तो जल्दी से दोस्तों क्वेश्चन नंबर सत्रह का आंसर गेस करिए। तो दोस्तों option number A is the correct answer. इनका सामाजिक और आर्थिक विकास बाह्य शक्तियों के नियंत्रित से हो रहा है, इसलिए पराश्रितता सिद्धांत के अनुसार तीसरी दुनिया के देशों में अल्प विकास का मूल कारण यही है। ठीक है दोस्तों, अंग्रेजी में देखना चाहते हैं दोस्तों इंग्लिश में देख सकते हैं। अगर आपको दोस्तों वीडियो क्लियर नहीं दिख रहा है तो आप यहाँ पर, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आई बटन पर क्लिक करेंगे यहाँ पे, ठीक है, और आप जाएंगे और सात सौ बीस पर आप सेट कर लेंगे तो आपका वीडियो एकदम क्लियर दिखेगा दोस्तों। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, जो लक्षण अध्यक्षात्मक सरकार के लिए तो आवश्यक है परंतु संसदात्मक सरकार के लिए नहीं, वह है संसद की सर्वोच्चता, प्रभावशाली विरोधी दल, संविधान की सर्वोच्चता या कार्यपालिका की निश्चित अवधि। तो अट्ठारह नंबर का आंसर बताइए दोस्तों। तो दोस्तों जो इसमें आपका सही आंसर वो आपका ऑप्शन नंबर फोर, कार्यपालिका की निश्चित अवधि। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर फोर दोस्तों ये आपका सही है। तो ये देखिए दोस्तों option number four is the correct answer दोस्तों। क्या है कार्यपालिका की निश्चित अवधि क्या है दोस्तों यहाँ पर आपका। आगे चलते दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, संसदीय शासन व्यवस्था में कार्यपालिका सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है किसके प्रति? व्यवस्थापिका के उच्च सदन के प्रति या व्यवस्थापिका के निम्न सदन के प्रति या प्रधानमंत्री के प्रति या राज्य अध्यक्ष के प्रति। तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है दोस्तों, थोड़ा सा पर घुमा के दिया गया है। तो जल्दी से बताइए दोस्तों ऑप्शन नंबर कौन सा इसमें सही है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का आंसर दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे ठीक है, करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर टू, ठीक है दोस्तों, व्यवस्थापिका के निम्न सदन के प्रति। तो दोस्तों पहले जान जाइए अब निम्न सदन होता क्या है। तो जो हमारा दोस्तों यहाँ पे उच्च सदन है वो आपका राज्यसभा है, ठीक है दोस्तों, और जो निम्न सदन है वो लोकसभा है, ठीक दोस्तों। हाँ, नहीं कन्फ्यूजन ना होइएगा तो दोस्तों, अगर किसी प्रकार को कोई समस्या होती है तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताया करिए दोस्तों, उस पर सुधारा जा सकता है। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे दोस्तों जो संसदीय शासन व्यवस्था में कार्यपालिका सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है वो व्यवस्थापिका के निम्न सदन के प्रति होती है। Option number two is the correct answer. आगे चलते दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर बीस है दोस्तों, निम्नलिखित में कौन से युग्म, निम्नलिखित में सही युग्म को पहचान करना है हमें, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए नीचे क्या दिया है, Armand and Powell comparative politics a development approach, R C Meredith comparative politics today in a world of view, Sidney Verba the study of comparative government या Easton the politics of developing areas. तो जल्दी से कौन सा इसमें सही है दोस्तों आपको बताना है। एक तरफ दोस्तों यहाँ पे लेखक है, एक तरफ उनकी पुस्तक है। तो दोस्तों यहाँ पे option number A is the correct answer दोस्तों, आर्मंड पावेल की जो पुस्तक है वो आपका comparative politics a development approach, ठीक है, ये आमंड और पावेल की प्रसिद्ध पुस्तक है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिए दोस्तों, कई बार जम्मू में लगातार पूछा भी जाता है। आगे चलते दोस्तों क्वेश्चन नंबर इक्कीस की ओर। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए दोस्तों, निम्नांकित में से संविधानवाद की आवश्यक शर्त नहीं है, संविधानवाद की आवश्यक शर्त नहीं है बताना है आपको। तो देखिए दोस्तों ऑप्शन देखिए, सर्वोच्च व स्वतंत्र न्यायपालिका, नियतकालिक चुनाव या नौकरशाही या अधिकार एवं स्वतंत्रताएं। तो दोस्तों वो नौकरशाही इसका आवश्यक शर्त नहीं है। Option number three the correct answer. आगे चलते दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, कूट दिया गया है, कूट सूची एक्स को सूची वाई के साथ सम्मिलित करना है। तो यहाँ पे दोस्तों एक तरफ पुस्तक दिया, एक तरफ उसके रचनाकार दिए हैं। तो चलिए दोस्तों हम लोग मिलन कर लेते हैं। सबसे पहले देखिए दोस्तों आपका politics politics and political decay, ये पुस्तक आपकी दोस्तों है सैमुअल सैमुअल हंटिंगटन की, ठीक है दोस्तों, इसको मिलाइए आप सैमुअल हंटिंगटन से। और दूसरा आपका है आपका जो कम ऑप्शन नंबर बी में comparative politics and development approach, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी का आपका है ग्रेबिल आमंड, ठीक है दोस्तों, इससे मैच कर लीजिए। और ऑप्शन नंबर सी आपका है the study of comparative governments, ये आपकी पुस्तक है आपका, ये दोस्तों आपकी मैड्रिस मैक्रेडिस ब्राउन की, और जो एस्पेक्ट्स ऑफ पॉलिटिक्स डेवलपमेंट है वो आपका लूसियन पाई का है। तो दोस्तों ये आपका मैच हो गया है, आप इसे नोट डाउन भी कर सकते हैं या आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अगर आप दोस्तों कूट आधारित देखेंगे तो यहाँ पर आपका option number two is the correct answer दोस्तों, ये आपका सही होता है। ठीक है दोस्तों, देख लीजिए, आप हिंदी में देख लीजिए दोस्तों और यहाँ पे इंग्लिश में देख सकते हैं। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए दोस्तों, निम्नांकित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? The ruling class Mosca, elite and society Bottomore, ठीक है, the power elite C Wright Mills या the mind and society Aaron Raymond. तो इसमें सम्मिलित नहीं है दोस्तों, बताना है आपको। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर तेईस का आंसर दीजिए दोस्तों। तो यहाँ दोस्तों जो सम्मिलित नहीं वो है the mind mind and society है एरन रेमंड, ये आपका सम्मिलित नहीं है। Option number fourth is the correct answer दोस्तों। आगे चलते दोस्तों अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौबीस की ओर। तो यहाँ पर भी देख लीजिए दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर्थ। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखिएगा दोस्तों, निम्नांकित में से निम्नांकित में से पूर्व सोवियत संघ का साम्यवादी पार्टी का निम्नतर स्तर था। प्राथमिक दलीय अंग, पॉलिटिक्स ब्यूरो या प्रत्यक्ष दलीय संगठन या गणराज्यीय संगठन। तो दोस्तों वो था प्राथमिक दलीय अंग, ठीक है। Option number A the correct answer दोस्तों। आपका सोवियत संघ के समाजवादी पार्टी का निम्नतर स्तर था, ये था दोस्तों आपका प्राथमिक दल अंग, दलीय अंग, ठीक है दोस्तों। आगे चलते दोस्तों क्वेश्चन नंबर पच्चीस की ओर। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, निम्नांकित में से विधि के शासन के लिए नुकसानदेह देह है। निम्नांकित में से विधि के शासन के लिए नुकसानदेह है कौन है? न्यायिक पुनर्विलोकन, न्यायिक सक्रियता या कानून की उचित प्रक्रिया, कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया। तो दोस्तों जो न्यायिक सक्रियता है वो आपका, ठीक है दोस्तों, विधि के शासन के लिए नुकसानदायक होती है न्यायिक सक्रियता। बहुत ज़्यादा जो जटिलता होती है न्याय में उसके प्रकार कहा जाता है। तो option number two is the correct answer दोस्तों। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखिए, उदार लोकतंत्र में कौन सा कृत्य राजनीतिक दल का नहीं है? हित समूहन, निर्वाचक वर्ग के संगठित करना या राजनीतिक भर्ती करना या लाबिंग। तो दोस्तों उदार लोकतंत्र में जो कौन सा कृत्य राजनीतिक दल का नहीं वो लाबिंग नहीं है, ठीक है दोस्तों। जैसे आप स्ट्राइक सुनते हैं, हड़ताल सुनते हैं ना, ये सब, ठीक है, वो आपके किससे होता है? दबाव समूह में आता है दोस्तों। ये दबाव समूह के अंतर्गत यहाँ पे उदार लोकतंत्र की बात कर रहा है, इसलिए आपका नहीं आता, पूछा जा रहा है लाबिंग नहीं आता, ठीक है दोस्तों। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ।
क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखिए दोस्तों, राजनीतिक विकास के निम्नलिखित लक्षणों को सही अनुक्रमण है। तो यहाँ पे लूसियन पाई आप सुने होंगे दोस्तों, लूसियन पाई, लूसियन पाई, ठीक है, एक विचारक धारक है, उसकी जो राजनीतिक विचारधारा, राजनीतिक विकास की जो श्रेणी बताया उसने तीन श्रेणी बताया, यहीं पे यहाँ पे दिया गया, इसको क्रम से आपको बताना है। तो चलिए दोस्तों ऑप्शन नंबर सत्ताईस को देखते हैं, कौन सा इसमें है। तो option number three is the correct answer दोस्तों। सबसे पहले आपका आपका आता है समता, ठीक है दोस्तों, उसके बाद आता है क्षमता, उसके बाद आपका आता है विभिन्नीकरण। तो आप यहाँ पे नंबर एक दोस्तों कर सकते हैं और आपका यहाँ पे नंबर दो कर सकते हैं और यहाँ पे आप नंबर तीन कर सकते हैं। इस प्रकार दोस्तों आपका जो लूसियन पाई द्वारा बताया गया है आपके राजनीतिक विकास की श्रेणी, ये तीन श्रेणियों पर किया गया है। तो दोस्तों ये बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, आप ध्यान रखिए, और ये कई बार रिपीटेड किए जाते हैं। आप इसको नोट डाउन भी कर सकते हैं या आप इसे क्रम से लिख सकते हैं। तो यहाँ देखिए दोस्तों क्रम से ही मिलाने कहा गया है, इसलिए आप इसको ध्यान रखिएगा। आगे चलते दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखिए दोस्तों, मार्क्सवादी दृष्टिकोण के अनुसार राजनीतिक दल निम्नलिखित में से किसका प्रतिनिधित्व करते हैं? जनता का, वर्ग का, संपूर्ण समाज का या नैतिक आस्थाओं का? तो दोस्तों वो करते हैं वर्ग का, ठीक है। Option number two is the correct answer दोस्तों, वर्ग का ही मार्क्सवादी दृष्टिकोण राजनीतिक विकास में प्रतिनिधित्व करते हैं। आगे चलते दोस्तों अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतीस की ओर। क्वेश्चन नंबर उनतीस दोस्तों, पीटर मार्कल ने राजनीतिक समाजीकरण की प्रक्रिया के आधार पर व्यक्ति के जीवन की चार अवस्थाएं मानी है, इनमें से सबसे अंतिम अवस्था कौन सी है? तो दोस्तों है ऑप्शन देखिएगा, सामाजिक विश्वास, आत्मीय बोध या पहचान का संकट या स्वायत्तता का बोध। तो दोस्तों यहाँ पे आत्मीय बोध, ठीक है, वो आपके पीटर मार्कल के अनुसार राजनीतिक समाजीकरण की प्रक्रिया का अंतिम स्तर है। Option number two is correct answer दोस्तों। आगे चलते हैं तो क्वेश्चन नंबर तीस की ओर। क्वेश्चन नंबर तीस देखिए दोस्तों, आमंड और पावेल ने किन दो तत्वों के आधार पर राजनीतिक व्यवस्था का वर्गीकरण किया है? संरचनात्मक विभिन्नीकरण एवं सांस्कृतिक लोकीकरण या राज्य निर्माण या राष्ट्र निर्माण या दोहनात्मक या न्यायात्मक क्षमताएं या हित स्वरूपीकरण के हित समूहीकरण। तो ऑप्शन नंबर तीस का आंसर क्वेश्चन का दीजिए दोस्तों। तो दोस्तों संरचनात्मक विभिन्नीकरण और सांस्कृतिक लोकीकरण के लिए आधार पर राजनीतिक व्यवस्था का उसने आमंड और पावेल ने वर्गीकरण किया था। तो ऑप्शन नंबर एक is the correct answer दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तीस का आपका आंसर आपका पहले नंबर, ठीक है दोस्तों। आगे चलते दोस्तों दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इकतीस देखिए, पंचायती राज संस्था स्थापना का संवैधानिक दर्जा कौन सा अनुच्छेद के अंतर्गत दिया गया है?
तो दिया गया है दोस्तों अनुच्छेद दो सौ छप्पन के अंतर्गत। ठीक है दोस्तों, अनुच्छेद दो सौ छप्पन के अंतर्गत पंचायती राज संस्थापन का संवैधानिक दर्जा दिया गया है दोस्तों। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्षमा करिएगा दोस्तों, यहाँ पे जो प्रश्न पूछा जा रहा है पंचायती राज स्थापना का संवैधानिक दर्जा कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो आता है दो सौ तिरालीस के अंतर्गत। ठीक है, दो सौ तिरालीस के अंतर्गत आता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, इसको आप संशोधन कर लीजिए, इसके लिए माफ़ी चाहेंगे दोस्तों। तो दो सौ तिरालीस के अंतर्गत आता है। आगे चलते दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इकतीस देख लीजिए, थोड़ा दोस्तों छूट गया था। पहली बार राष्ट्रपति शासन लागू किया गया था, किस वर्ष लागू किया गया था? उन्नीस सौ इक्यावन में, तिरपन में, या पैंसठ में, या इकहत्तर में? तो उन्नीस सौ इक्यावन में पहली बार राष्ट्रपति शासन लागू किया गया था। तो दोस्तों यहाँ पे आपका दो सौ तिरालीस पंचायती राज स्थापना का जो संवैधानिक दर्जा दिया गया है वो दो सौ तिरालीस के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर तैंतीस देखें दोस्तों, मोहम्मद अली जिन्ना द्वारा द्विराष्ट्रीय सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था, किस वर्ष किया गया था? उन्नीस सौ तीस में, उन्नीस सौ चालीस में, उन्नीस सौ बयालीस या उन्नीस सौ पैंतालीस? तो किया गया था दोस्तों उन्नीस सौ चालीस में। ठीक है दोस्तों, उन्नीस सौ चालीस में मोहम्मद अली जिन्ना द्वारा द्विराष्ट्रीय सिद्धांत की बात की गई थी, यानी हिंदुस्तान और पाकिस्तान। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है दोस्तों, किस मुकदमे में सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय दिया कि संसद संविधान के मूल ढांचे में संशोधन नहीं कर सकती? गोलकनाथ बनाम पंजाब, ए के गोपालन बनाम मद्रास राज्य, रमेश थापर बनाम मद्रास राज्य, या केशवा बनाम भारती बनाम केरल राज्य। तो दोस्तों यहाँ पे केशवानंद भारती बनाम जो केरल राज्य था, इससे संबंधित यह निर्णय दिया गया कि संसद द्वारा, ठीक है दोस्तों, कि संसद संविधान के मूल ढांचे पर किसी प्रकार का संशोधन नहीं कर सकती, ये सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय दिया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है आप दोस्तों, इसे अगर आपको टाइम हो तो आप इसे ज़रूर पढ़िएगा, कई बार आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस दोस्तों, राज्यपाल की पदावधि क्या है? ठीक है दोस्तों, राज्यपाल का कार्यकाल कितने वर्ष का है आपको बताना है दोस्तों, वो है पाँच वर्ष। ठीक है दोस्तों, इसका आयोग ने कोई उत्तर नहीं दिया दोस्तों, ठीक है, किंतु ये पाँच वर्ष के लिए हम लोग प्राप्त होता है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है दोस्तों, मतदान व्यवहार का सर्वाधिक रूप से प्रभावित करने वाला तत्व है। इसका भी आप, आप आंसर खुद गेस करिए दोस्तों। यहाँ पर आयोग ने भी इसका आंसर गलत दिया था दोस्तों, यह आंसर को क्या कि गलत देने के कारण इसने आयोग ने क्या किया था दोस्तों, इस प्रश्न को ही रद्द कर दिया था। आगे चलते दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सैंतीस देखिएगा, निम्नलिखित दो वक्तव्य दिए गए हैं, कूट दिया गया है, इसमें से कौन सा कूट सही है आपको बताना है दोस्तों। तो देखिए भा, भारत एक एकात्मक राज्य है, इसका गौण लक्षण संघात्मक है। भारत एक संघात्मक राज्य है, इसका गौण लक्षण एकात्मक है। तो जल्दी से गेस करिए दोस्तों। तो यहाँ पे फोर्थ आंसर आपका सही है, ए असत्य है दोस्तों, मगर आर सत्य है। ठीक है दोस्तों, option number fourth is the correct answer दोस्तों।
क्वेश्चन नंबर अड़तीस दोस्तों, politics parties and pressure group के लेखक कौन है? Politics parties and pressure group पुस्तक के लेखक कौन है? डी डी बसु, बी ओकी या एस फाइनर या माइनर विनर। तो क्वेश्चन नंबर अड़तीस का आंसर है दोस्तों बी ओ की, ठीक है, बी ओ की महोदय जी, ठीक है दोस्तों, इनका जो पुस्तक है politics parties and pressure group. Question number उनतालीस देखिए दोस्तों, उनतालीस है, दबाव समूह का सर्वोत्तम लक्षण क्या है? राजकीय शासकीय या राजकीय शासकीय या अदृश्य शासकीय या अनाम साम्राज्य। क्वेश्चन नंबर उनतालीस का आंसर दोस्तों है अनाम साम्राज्य, ठीक है, option number fourth is the correct answer दोस्तों, दबाव समूह का सर्वोत्तम लक्षण है। तो क्वेश्चन नंबर चालीस है दोस्तों, इस, इसका प्रश्न नहीं था, आयोग ने प्रश्न ही यहाँ पे नहीं डाला था दोस्तों, तो यहाँ पर जो दे दिया गया कोड दे दिया गया था इस प्रकार, तो इसका आंसर भी यहाँ पे गलत मान लिया गया था और इस प्रश्न को भी रद्द कर दिया गया था दोस्तों। आगे चलते दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर इकतालीस देखिएगा, ठीक है दोस्तों, प्रथम लोकसभा का गठन कब किया, कब हुआ था? क्वेश्चन नंबर इकतालीस देखिए, पचास में, उन्नीस सौ सत्तावन में या उन्नीस सौ बावन में या उन्नीस सौ उनचास में? तो हुआ था दोस्तों उन्नीस सौ बावन में। लोकसभा का जो पहला गठन हुआ था उन्नीस सौ बावन में हुआ था दोस्तों। Option number three the correct answer दोस्तों। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बयालीस देखिए दोस्तों, भारतीय राजनीतिक दलों के प्रति धारणा है, कैसी धारणा है? एक अच्छा संगठन है, उत्कृष्ट कार्यरत संगठन है या अन उत्कृष्ट कार्यरत संगठन है या दलीय एकता है? तो क्वेश्चन नंबर बयालीस का आंसर दोस्तों है अनुत्कर्ष कार्यरत संगठन है, ठीक है दोस्तों, ये भारतीय राजनीतिक दलों के प्रति विचारधाराएं हैं लोगों की। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर तिरालीस देखिए दोस्तों, निर्वाचनों को संवैधानिक मान्यता प्राप्त हुई है किस अनुच्छेद के अंतर्गत प्राप्त हुई है आपको बताना है, तीन सौ चौबीस, तीन सौ, दो सौ छप्पन या एक सौ छप्पन या पचपन के अंतर्गत। तो दोस्तों प्राप्त हुई है वो तीन सौ चौबीस के अंतर्गत निर्वाचनों को संवैधानिक मान्यता के अंतर्गत प्राप्त हो गई है। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर चौवालीस देखिएगा, ठीक है दोस्तों, भारतीय संघात्मक व्यवस्था है, भारत एक संघात्मक देश है, आप कैसे कह सकते हैं? संघात्मक एक एकात्मक दोनों है, केवल संघात्मक है, केवल एकात्मक है, संघात्मक देवक दोनों नहीं है। तो भारतीय संघीय व्यवस्था कैसी है आप पे बताना है दोस्तों। तो दोस्तों आपका संघात्मक एवं एकात्मक दोनों का समन्वय है, ठीक है दोस्तों, ये आपको देखते हैं दोस्तों। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों आपके लिए एक प्रश्न है, जो भारत में संघीय व्यवस्था है, ठीक है, या संघात्मक व्यवस्था है, ये किस देश से ली गई है? तो जल्दी दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताइए, जो भारत का संघात्मक व्यवस्था है वो किस देश से लिया गया है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस दोस्तों, राष्ट्र निर्माण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व क्या है? मतदान व्यवहार, अनुपातिक प्रतिनिधि या सामाजिक आर्थिक न्याय या मौलिक कर्तव्य। तो क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का आंसर बताइए दोस्तों फटाफट। दोस्तों वो है सामाजिक आर्थिक न्याय, ठीक है, सामाजिक आर्थिक न्याय से ही राष्ट्र निर्माण का एक महत्वपूर्ण तत्व माना जाता है। Option number three the correct answer. तो आगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर छियालीस की ओर दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों लोक प्रशासन के एक विषय के रूप में विकास को विभिन्न अवस्थाओं के कालक्रमानुसार बढ़ते हुए व्यवस्थित क्रम में रखिए। तो दोस्तों यहाँ पे रख दिया जाता है, आप इस प्रश्न को ध्यानपूर्वक देखिए दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों जो आपका सबसे पहले बनता है वो आपका बनता है आपका राजनीतिक प्रशासन का द्विविभाजन, ठीक है दोस्तों, नंबर एक। और फिर उसके बाद बनता है दोस्तों आपका सिद्धांत दृष्टिकोण नंबर दो, ठीक है दोस्तों। आगे चलते हैं और फिर उसके बाद आपका नंबर तीन पे आपका बनता है तीसरा वाला खुद, ठीक है दोस्तों, प्रशासनिक व्यवहार। और आपका नंबर चार पे बनता है दोस्तों प्राणी विकास, ठीक है दोस्तों। और नंबर पाँच पर बनता है दोस्तों ये आपका सार्वजनिक नीति दृष्टिकोण, ठीक है दोस्तों। ये इस प्रकार आपका बनता है दोस्तों। ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका three is the correct answer दोस्तों, ये देख लीजिए। आगे चलते दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दोस्तों, नौ लौ प्रशासन के विशेषताओं में सम्मिलित है ग्राहक केंद्रित प्रशासन, उत्तर प्रत्यक्षवाद या विनौकरीकरण या लोकतांत्रिक निर्णय प्रक्रिया या प्रशासनिक प्रक्रिया का विकेंद्रीकरण या निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है आपको बताना है दोस्तों, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का आपको आंसर करना है दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों option number three is the correct answer दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच सभी क्रम से हैं, ठीक है दोस्तों। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सभी इसकी विशेषताएं हैं, ठीक है दोस्तों। ये आपकी एक नंबर एक दो तीन चार पाँच छः सभी आपकी नौ लोक नौ लोक प्रशासन की विशेषताओं के सम्मिलित रूप हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखिए दोस्तों, यहाँ पे सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ मिलाना है आपको। एक सम्मेलन है, उसका सम्मेलन में जो आपके भागीदार हैं वो आपको बताना है दोस्तों। चलिए मैच करते हैं। जो आपका आपका मिनोबुक सम्मेलन है उसका जो आपका था डी वाल्डो, ठीक है दोस्तों। Option number three is the correct answer दोस्तों। दोस्तों उसके बाद विवेक सम्मत निर्णय जो है आपका वो आपका है दोस्तों एस साइमन, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद सरकार की पुनर्बहिष्कार ये आपका है ओसबोर्न ऑफ ओसबोर्न एन गेवाइलर। उसके बाद आपका तुलनात्मक लोक प्रशासन जो आपका पड़ता है दोस्तों वो आपको पड़ता है फ्रेडरिक डब्ल्यू रिक्स, ठीक है दोस्तों। ये इसका आपका मैच है। तो दोस्तों यहाँ अगर मैच मैच की बात करेंगे तो, तो यहाँ पर दोस्तों option number three is the correct answer दोस्तों। आगे चलते दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर उनचास है, एल्टन मेयो के आलोचकों द्वारा निम्न में से किन बिंदुओं के आधार पर उसकी आलोचना की गई है? उसने सिद्धांत की अपेक्षा की है, उसने अनुभववाद को नकारा है, वह प्रबंधों का समर्थन नहीं है, उसने श्रमिकों के छल योजना का मार्ग प्रशस्त किया है। तो जल्दी बताइए क्वेश्चन नंबर उनचास का आंसर देना है दोस्तों। तो यहाँ पर जो आंसर आपका ऑप्शन नंबर फोर, यहाँ पे पहला और चौथा, ठीक है। पहला उसने क्या किया, सिद्धांत की उपेक्षा की दोस्तों, और उसके बाद आपका है उसने श्रमिकों को छल योजना का मार्ग प्रशस्त किया है। इसने एल्टन मेयो के आलोचकों द्वारा निम्नलिखित इसके बिंदुओं का आधार कर इसकी आलोचना की जाती है।
क्वेश्चन नंबर पचास है, पर्यवेक्षण का सिद्धांत जिस सिद्धांत में निहित है वह है ध्यान का क्षेत्र, समन्वय या पद सोपान या आदेश की एकता। तो दोस्तों वो है आपका पद सोपान, ठीक है, पद सोपान आपका option number three is the correct answer दोस्तों। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है दोस्तों, भारत में प्रशासन पर न्यायिक नियंत्रण के तरीकों को सम्मिलित है अधिनिर्णयन, न्यायिक पुनर्विलोकन, लेख या जनहित अभियोग। निम्नलिखित में से कौन विकल्प सही है? क्वेश्चन नंबर इक्यावन का देखिए दोस्तों, option number fourth is the correct answer दोस्तों। यहाँ पर दूसरा, तीसरा और चौथा, ठीक है, दूसरा यहाँ पे दूसरा, तीसरा और चौथा, ठीक है दोस्तों, यहाँ पर सही है। भारत के लोक प्रशासन पर न्यायिक नियंत्रण के तरीकों में सम्मिलित है आपका न्यायिक पुनर्विलोकन, लेख और जनहित अभियोग। क्वेश्चन नंबर बावन के चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बावन देखिए दोस्तों, राष्ट्रीय विकास परिषद का संबंध निम्नलिखित कार्यों से है। राष्ट्रीय योजना के लिए संसाधनों का मूल्यांकन, राष्ट्रीय योजना का निर्माण करना, या राष्ट्रीय योजना पर विचार करना, या राष्ट्रीय योजना का पुनर्विलोकन। तो जल्दी बताइए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बावन का आंसर दीजिए। तो यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर दोस्तों, एक तीन चार, एक तीन और चार, ठीक है दोस्तों। एक है राष्ट्रीय योजना के लिए संसाधनों का मूल्यांकन करना, और तीन आपका है राष्ट्रीय योजना पर विचार करना, और चौथा जो आपका राष्ट्रीय योजना का पुनर्वलोकन, ठीक है दोस्तों। ये आपके राष्ट्रीय विकास परिषद के निम्नलिखित कार्यों में से एक आते हैं। क्वेश्चन नंबर तिरपन देखिए, निम्नलिखित में से जिन्होंने मंत्री, सचिव और सौहार्दपूर्ण संबंधों में विचार किया है, मैकडेल समिति, भारतीय प्रशासनिक सुधार आयोग या छगला आयोग या एडी गौरवाला समिति या पालेबी प्रतिवेदन समिति। तो ऑप्शन नंबर आप देख लीजिए दोस्तों जल्दी से। तो तिरपन का आपका दोस्तों आंसर में देना है। तो यहाँ पे दोस्तों आयोग ने इसका आंसर गलत दिया था दोस्तों, इसलिए यह क्वेश्चन भी रद्द कर दिया गया था। क्वेश्चन नंबर चौवन दोस्तों, संरक्षण नौकरशाही को किस नाम से जाना जाता है? जाति नौकरशाही, सामंतवादी नौकरशाही या अभियोग नौकरशाही या लूट प्रणाली। तो चौवन का आंसर देना है दोस्तों, जल्दी से दीजिए। तो दोस्तों जो आपका संरक्षण नौकरशाही को नाम से जाना जाता है वो लूट प्रणाली, ऑप्शन नंबर फोर्थ, ठीक है दोस्तों, लूट प्रणाली, लूट प्रणाली के नाम से जाना जाता है, ठीक है दोस्तों। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आपका आंसर आपका है लूट प्रणाली, ठीक है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पचपन देखिएगा, जिस देश के क्रमिक प्रशासन सुधारों से फुलटन समिति प्रतिवेदन उन्नीस सौ अड़सठ का संबंध था वह था फ्रांस, जापान, यूएसए या यूके। तो दोस्तों था वो यूके, यूनाइटेड किंगडम, उससे संबंधित था। ऑप्शन नंबर फोर्थ इधर करना दोस्तों। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर छप्पन। क्वेश्चन नंबर छप्पन देखिएगा, मैकाले के इस दर्शन को सामान्य सामान्य योग्य प्रशासक होते हैं से पूर्णतः असहमति रखने वाली समिति आयोग है। कौन सी? गौरवाला प्रतिवेदन उन्नीस सौ इक्यावन, अयंगर समिति प्रतिवेदन उन्नीस सौ उनचास या प्रशासनिक सुधार आयोग उन्नीस सौ उनहत्तर या सरकारी आयोग उन्नीस सौ सत्तासी।
तो क्वेश्चन नंबर छप्पन का आंसर देखिए दोस्तों, जल्दी से गेस करिए। तो यहाँ पे दोस्तों प्रशासनिक सुधार आयोग उन्नीस सौ उनहत्तर मैकाले के दर्शन को समग्र योग प्रशासक होते हैं, इसका पूर्णतः असहमति व्यक्त करता है। क्वेश्चन नंबर सत्तावन देखिए दोस्तों, भारत के केंद्रीय सतर्कता आयोग का मुख्य कार्य क्या है? देश के जांच अभिकरणों को निगरानी रखना, न्यायालयों से लंबित आपराधिक मामलों पर शीघ्र निर्णय करवाना, सरकार द्वारा स्वीकृत विकास कार्यों के लिए धन के उपयोग को संयोजित करना, लोक सेवकों के विरुद्ध मामलों की जांच पड़ताल करना। तो यहाँ पे दोस्तों option number fourth is the correct answer. तो दोस्तों केंद्रीय सतर्कता आयोग का मुख्य कार्य है लोक सेवकों के विरुद्ध जो मामले की जांच पड़ताल करना। ठीक है दोस्तों, option number fourth is the correct answer दोस्तों। आगे दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पे आपका कूट आधारित प्रश्न दिया गया, क्वेश्चन नंबर आपका अट्ठावन से लेकर साठ तक के अंतर्गत। तो यहाँ पे दोस्तों आपको उत्तर बता दिया जा रहा है। तो आपका जो पहले, पहले प्रश्न देख लिया जाता है, ठीक है दोस्तों, प्रश्न आपका अट्ठावन के अंतर्गत यहाँ पे हम लोग थोड़ा उत्तर देख लेते हैं, उसके बाद प्रश्न देखते हैं। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर आपका अट्ठावन का जो पड़ता है दूसरा, ये क्वेश्चन नंबर अट्ठावन का आंसर आपका दूसरा है, क्या है? ए और आर दोनों सत्य हैं। तो चलिए दोस्तों पहले प्रश्न देखते हैं। प्रश्न कह रहा है लोक प्रशासन समाज में स्थापित्व प्रदान करता है। दूसरा कह रहा है लोक प्रशासन समाज में सामाजिक आर्थिक प्रति परिवर्तनों के लिए उत्तरदायी है। तो देखिए हम लोग उत्तर देखते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों option number two is correct answer, A R दोनों सत्य हैं, परंतु आर ए का सही व्याख्या नहीं है। क्वेश्चन नंबर उनचास देखिएगा, कथन क्या कर रहा है, न्यायिक पुनरावलोकन का अर्थ है वह न्यायिक शक्ति जिसके आधार पर घर पर सरकार के संविधान किस आदेशों को वैध घोषित किया जा सकता है। भारत आर कह रहा है रीजन, भारत में विधायी एवं कार्यपालिका की विफलताओं के कारण न्यायिक सक्रियता बढ़ा है। तो क्वेश्चन नंबर उनसठ का आंसर है दोस्तों option number two, A R दोनों सत्य है, आर ए की सही व्याख्या नहीं है। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर साठ है दोस्तों, देखिए यहाँ पे एक कथन क्या कर रहा है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन विधेयक से ग्राम सभा को संवैधानिक मान्यता प्राप्त हुई है। और आर कह रहा है कि ठीक है बलवंत राय मेहता समिति ने ग्राम सभा को संवैधानिक बनाने का औपचारिक उल्लेख किया है। तो यहाँ दोस्तों जो साठ का आंसर आपका है तीसरा, ठीक है, ए सत्य है परंतु आर असत्य है। ठीक है दोस्तों, ये देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर इकसठ देखिए दोस्तों, मार्क्सवाद के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय राजनीति है क्या है? अंतर्राष्ट्रीय सर्वहारवाद में अवश्यंभावी विजय की आशा रखते हुए बुर्जुआ और साम्यवादी देशों के बीच शक्ति संघर्ष। दूसरा कह रहा है कि दो दो देशों या देशों के बीच शक्ति संघर्ष जो शक्ति संतुलन ठाए नियंत्रित रखा जा सकता है। तीसरा कह रहा है देशों के बीच आंतरिक क्रियाएं व अंतर्राष्ट्रीय कानून संगठन द्वारा संचालित करना। और चौथा कह रहा है देश के बीच अंतःक्रियाएं एवं राष्ट्रीय नेतृत्व के निर्देशित हो। तो दोस्तों यहाँ पे option number A the correct answer. So Marx के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय राजनीति है वो आपका option number A the correct answer. So क्वेश्चन नंबर बासठ देखिएगा, निम्नांकित में से कौन सा कथन वर्तमान विश्व व्यवस्था को सही रूप में परिभाषित करता है? एक ध्रुवीय विश्व, एक ध्रुवीय अल्पतंत्र के साथ बहुध्रुवीय विश्व, बहुध्रुवीय विश्व या दो ध्रुवीय विश्व? तो option number two is the correct answer दोस्तों। बासठ नंबर का आंसर आपका एक ध्रुवीय अल्पतंत्र के साथ बहुध्रुवीय विश्व, ये आपका वर्तमान विश्व व्यवस्था में सही रूप से परिभाषित करता है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है दोस्तों, एक गुटनिरपेक्ष देश को नहीं होना चाहिए द्विपक्षीय सैनिक संधि का हिस्सेदार, शांतिपूर्ण अस्तित्व का समर्थक या उपनिवेशवाद का विरोधी या स्वतंत्र विदेश नीति का वाहक। तो दोस्तों वो नहीं होना चाहिए दो पक्षीय संधि का हिस्सेदार। ठीक है दोस्तों, ये गुटनिरपेक्ष का जो देश होते हैं जैसे भारत देश, उसने इसके लिए संधि समझौता भी किया है, हस्ताक्षर भी किया है। आगे चलते दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौंसठ देखिए दोस्तों, भूमंडलीकरण का परिणाम नहीं है राष्ट्र राज्यों का समृद्धता का पतन, भू क्षेत्रीय सीमाओं को लांघकर पूंजी, जन एवं तकनीक राष्ट्र को विकास में कटौती, भू राजनीतिक परिप्रेक्ष्य से भू आर्थिक और की ओर परिप्रेक्ष्य की ओर और गमन, और अगला कह रहा है बहुध्रुवीय विश्व का उदय। तो दोस्तों जो भूमंडलीकरण का परिणाम नहीं वो आपका बहुध्रुवीय विश्व का उदय, ये नहीं है आपका। Option number fourth is the correct answer दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है दोस्तों, कूटनीति बदल गई है और आज यह अर्थव्यवस्था, व्यापार और पेट्रोलियम से संबंधित है, यह वक्तव्य किसका है? पी वी नरसिम्हा राव के, ए पी जे अटल बिहारी वाजपेयी जी का, या मनमोहन सिंह का, या पी चिदम्बरम का? तो क्वेश्चन नंबर पैंसठ आपका दोस्तों, जल्दी पैंसठ का उत्तर दीजिए। तो कूटनीति बदल गई है, आज यह अर्थव्यवस्था, व्यापार और पेट्रोलियम संबंधित हो गई है, तो ये कहा था मनमोहन सिंह जी ने। ठीक है, option number three is the correct answer दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सूची को फर्स्ट, सूची एक्स को सूची वाई के साथ मिलान करना है। एक तरफ सशस्त्र नियंत्रण पर संधि और एक तरफ संधि पर हस्ताक्षर दिया है। तो चलिए दोस्तों मिलान करते हैं क्वेश्चन नंबर छाछठ का। तो दोस्तों यहाँ पे देखिएगा, एक आपका पूर्ण, एक आपका सामरिक शस्त्र न्यूनीकरण संधि स्टार्ट वन, ये हुआ था आपका उन्नीस सौ इक्यानवे में। ठीक है दोस्तों, option number two is the correct answer दोस्तों। अगला आपका दोस्तों पड़ता है मुक्त अवकाश, मुक्त आकाश पर संधि, ये हुई थी आपका दोस्तों उन्नीस सौ बानवे में। ठीक है दोस्तों, और फिर आपका सामरिक शस्त्र न्यूनीकरण संधि होती है स्टार्ट टू में, आपका जो दूसरा भाग हुआ था ये हुआ था दोस्तों उन्नीस सौ तिरानवे में। और जो आपका एक बचा दोस्तों, यूरोप में परंपरागत शस्त्रों का न्यूनीकरण, ये आपका बना हुआ था आपका ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ नब्बे। ठीक है दोस्तों, उन्नीस सौ नब्बे में हुआ था। तो ये आपका मिलान है दोस्तों, मैच कर लीजिए। अगर ऑप्शन देखना चाहते हैं दोस्तों option number three is the correct answer दोस्तों।
क्वेश्चन नंबर सड़सठ है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के व्यवस्था सिद्धांत का मुख्य प्रतिपादक कौन है? Martin Kaplan, Hans J Morgenthau, Huntington या वाल्टर राशेल? तो दोस्तों इसका है मार्टिन केप्लान। मार्टिन केप्लान ही अंतर्राष्ट्रीय राजनीति व्यवस्था का सिद्धांत का मुख्य आपका मुख्य प्रतिपादक है। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है दोस्तों, बी सी I am, ठीक है दोस्तों, सहयोग फोरम की नौवीं बैठक आयोजित की गई थी नई दिल्ली, कुमिंग में या बीजिंग में, ढाका में? तो की गई थी दोस्तों कुमिंग में, ठीक है दोस्तों, कुमिंग में इसकी आयोजन की गई थी। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर दोस्तों, नागरिक परमाणु ऊर्जा सहयोग समझौते को पूर्ण करने के लिए भारत सरकार को कदम नहीं उठाना होगा। भारत को नागरिक एवं सैनिक परमाणु सुविधाओं से अलग करना होगा। भारत को आई आई ए के साथ नागरिक परमाणु सुविधाओं के निरीक्षण के लिए अतिरिक्त प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर करना होगा। भारत की विखंडनीय सामग्री पर सीमित संधि को लेकर अमेरिकी प्रयासों को समर्थन करना होगा या किसी दुर्घटना की स्थिति में दायित्व को निर्धारण एनएसजी के साथ विचार विमर्श से होगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपका सरकार की ओर से कदम नहीं उठाना होगा। Option number fourth is the correct answer दोस्तों। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर का आपका आंसर फोर, किसी दुर्घटना की स्थिति में दायित्व का निर्धारण एनएसजी के साथ विचार विमर्श के लिए होगा, ऐसा नहीं है। क्वेश्चन नंबर सत्तर देखें दोस्तों, उन्नीस सौ पैंतालीस में याल्टा समझौते का हस्ताक्षरकर्ताओं में सम्मिलित नहीं थे ट्रूमैन, रूजवेल्ट, चर्चिल या स्टालिन? दोस्तों ट्रूमैन नहीं शामिल था। ठीक है दोस्तों, option number A correct answer दोस्तों। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इकहत्तर देखिएगा दोस्तों, the democracy roots of India's foreign policy के लेखक कौन है? क्रांति वाजपेयी, ए अप्पादुरई या जैन दीक्षित या प्रकाश नंदा? दोस्तों ए अप्पादुरई, ठीक है दोस्तों, the democratic roots and India's foreign policy के पुस्तक के लेखक हैं। अगला है दोस्तों, निम्नांकित घटनाक्रमों को आरोह क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो आज दोस्तों आपको option number three the correct answer दोस्तों। क्वेश्चन नंबर आपका बहत्तर का है। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों सी, कुवैत पर कुवैत पर इराक का आक्रमण, फिर उसके बाद दोस्तों सोवियत संघ का विघटन, तो उसके बाद आपका दोस्तों कारगिल युद्ध, उसके बाद आपका हुआ है जी फोर का निर्माण। ठीक है, ये आपका घटनाक्रम है दोस्तों, आप इसे व्यवस्थित कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट है, पॉलिटिक्स अमंग नेशन पुस्तक के लेखक कौन है? मार्गेंथाउ, ई एच कार या सिलिंग्स या केनिथ वाल्टर्स वाल्स। ठीक है दोस्तों, कौन है? तिहत्तर नंबर क्वेश्चन का आंसर दीजिए दोस्तों। तो दोस्तों जो आपके पॉलिटिक्स अमंग नेशन पुस्तक के लेखक हैं वो मार्गेंथाउ। ठीक है, ये option number correct answer A आपका।
चौहत्तर क्वेश्चन है दोस्तों, इप्सा का सदस्य इनमें से कौन नहीं है या निम्नलिखित में से है, सॉरी इप्सा का सदस्य निम्नलिखित में से कौन है? इंडोनेशिया, अफगानिस्तान, सिंगापुर या आपका दक्षिण अफ्रीका। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर देखिए दोस्तों, जल्दी से आंसर दीजिए। दोस्तों दक्षिण अफ्रीका इप्सा का सदस्य देश है। और इस इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है पचहत्तर क्वेश्चन, बी भूमंडलीकरण की अवधारणा का प्रतिपादन अपनी पुस्तक deglobalisation ideas for a new world economic में किसके द्वारा किया गया है? ए गिडिंग्स, फ्राइडमैन या वाल्ड बेलो या जोसेफ स्टिग्लिट्ज़। तो पचहत्तर नंबर का आंसर दीजिए दोस्तों। तो किया गया था दोस्तों वो वाल्डन बेलो, वाल्डन बेलो द्वारा भूमंडलीकरण की अवधारणा का प्रतिपादन किया था अपनी पुस्तक में। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पर आपको फिर से बता दिया जा रहा है जो यूजीसी नेट के अंतर्गत दो हज़ार बारह में पेपर हुआ था POLITICAL SCIENCE का, उसका यहाँ पे हम लोगों ने पेपर का सॉल्व किया। तो दोस्तों अगर किसी प्रकार की कोई दिक्कत हुई है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे दोस्तों लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, ताकि हम लोग की जो मेहनत है अन्य दोस्तों तक पहुँच सके। और आप वीडियो के माध्यम से दोस्तों आप फीडबैक भी दिया करिए, फीडबैक से हम लोग को दोस्तों मोटिवेशन मिलता है और हम आपके अन्य कार्यों के लिए प्रेरित होते हैं। तो दोस्तों आपसे कुछ नहीं मांगा जाता, एक छोटी सी लाइक मांगा जाता है। तो चलिए दोस्तों अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।